हरे कृष्ण। कई बार भक्त भी ये प्रश्न करते हैं कि हमने अपना भक्तिमय जीवन तो शुरू कर दिया, लेकिन काम वासना का खतरा हमेशा बना हुआ है। हम ऐसा क्या करें कि ये काम वासना हमारे भक्तिमय जीवन को नष्ट ना कर दे? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अर्जुन भगवान से जब गीता में पूछते हैं कि ऐसा लगता है कोई मुझसे जबरदस्ती बुरा काम करवाता है, अनिच्छम अपि वार्ष्णेय, इच्छा नहीं है लेकिन बलादीवा नियोजिता, ऐसा लगता है बलपूर्वक हमारे मन में कोई गलत विचार डाल रहा है, हम लोग गलत दिशा में चले जाते हैं। मन में आवाज आती है कि नहीं ये चीज गलत है, फिर भी मन इतना शक्तिशाली है कि हम अपने आप को रोक नहीं पाते। तो क्या करना चाहिए? तो भगवान अगले ही श्लोक में उत्तर देते हैं, कामेशा क्रोधेशा रजोगुणा समुद्भवा महाशनो महापापमा विद्धि इनम इह वैरिणम। हाँ अर्जुन, आप एकदम सही कह रहे हो। ये जो व्यक्ति है, ये जो चीज है जो आपको बर्बाद करती है, वो आपका वैरिणम, वैरी मतलब दुश्मन, सबसे बड़ा दुश्मन वो है। क्या है? काम वासना। तो काम वासना का अर्थ होता है कि सांसारिक चीजों को भोगने की अत्यंत तीव्र इच्छा, मुख्य रूप से sexual desires, illicit sexual desires. तो ये बहुत ही कठिन है, खासकर आज के इस कलयुग में इसका तोड़ निकालना बहुत ही कठिन है। और भगवान कहते हैं गीता में, परम दृष्ट्वा निवर्तते, जब तक व्यक्ति को एक उच्चतर स्वाद का प्राप्ति नहीं होती, जब तक उसे हायर टेस्ट नहीं मिलता, वो इसको नहीं छोड़ पाएगा। सेक्सुअल डिजायर्स को दबाने से वो नहीं दब सकती, कुछ समय के लिए दब सकती हैं ज्वालामुखी की तरह, लेकिन जब वो फटेंगी तो ना केवल उस व्यक्ति को बल्कि उसके आसपास के बहुत लोगों को वो नुकसान पहुंचाएंगी। इसलिए स्वाभाविक रूप से इस काम को प्रेम में बदलना होगा। बताया गया है, आत्मेंद्रिय प्रतिवांछा तार बोली काम, कृष्णेंद्र प्रति इच्छा धरे प्रेम नाम। अतः प्रेम काम बहुत अंतर, काम अंधतम प्रेम निर्मल भास्कर। जैसे भास्कर यानी सूर्य, जब सूर्योदय होता है और सूर्यास्त होता है तो उस समय दोनों समय जो हॉरिजॉन है, जो आकाश है, वो दिखने में एक जैसा होता है, उसमें एक लालिमा होती है, है ना। तो कोई छोटा बच्चा है तो वो सोच सकता है कि अरे सूर्योदय और सूर्यास्त तो एक ही जैसी चीज है, इसमें क्या अंतर है। लेकिन जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो जानता है कि नहीं, दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। सूर्योदय में सूर्य ऊपर आ रहा है, अंधेरा छट रहा है, और सूर्यास्त में अब सूर्य चला जाएगा और अंधेरा आ जाएगा। ऐसा ही काम वासना और प्रेम एक जैसा लगता है। मैं तुम्हें पसंद करता हूं, तुम मेरी हो, और मैं तुम्हें प्रेम करता हूं। इसको शब्दों से समझना बहुत मुश्किल है कि इनमें अंतर क्या है। लेकिन अंतर ऐसे समझ में आएगा कि जब उस संबंध का, उस आदान प्रदान का केंद्र ये है कि इससे मुझे क्या मिलेगा, तो ये काम वासना है। और अगर उस आदान प्रदान का केंद्र है कि इससे कृष्ण को क्या प्रसन्नता मिलेगी, तो वो प्रेम है। तो इसलिए हमें ये समझना है कि कोई भी चीज अगर उसमें हम कृष्ण को बीच में डाल देंगे तो फिर कृष्ण वहां से, भगवान तो हरि हैं, भगवान तो हर लेते हैं, तो भगवान जो है इस प्रकार की हमारी मानसिकता को समाप्त कर देंगे। इसलिए हमारे यहाँ पर विवाह का ये आश्रम बनाया गया है, गृहस्थ आश्रम, कि व्यक्ति जो है वो उसकी एक बाउंड्री, उसकी एक डोमेन सेट हो जाए कि हाँ ये मेरी पत्नी है, ये मेरा पति है, और इसी के माध्यम से मेरे अंदर अगर कोई इच्छा है तो वो इधर ही पूरी होगी, वो भी धर्म के इस आश्रम के अंदर। और भगवान गीता में ये बात बोलते भी हैं, धर्म अविरुद्ध भूतेषु कामो अस्मि, कि जो धर्म के विरुद्ध नहीं है ऐसी काम वासना मैं स्वयं हूं। तो यानी कि हमें कोशिश करना है कि जैसे जैसे हमारा कृष्ण के प्रति प्रेम बढ़ेगा वैसे वैसे हमारी काम वासना अपने आप कम होगी। ये ही स्वाभाविक तरीका है काम वासना को जीतने का। लेकिन टेम्पररी रूप से सामाजिक दृष्टिकोण से भी हमें कुछ उपाय करने चाहिए, जैसे कि हमें अपोजिट जेंडर के साथ, है ना, अगर हम पुरुष है तो महिला के साथ या महिला है तो पुरुष के साथ, जो उनके साथ <clears throat> जो उनके साथ हमारा आदान प्रदान है उसमें मर्यादाओं को बना के रखना चाहिए। हम्म, आप इसलिए हम कहते हैं भगवान श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम, है ना। हम देखते हैं भगवान लक्ष्मण वो इतने सालों तक रहे वनवास में, लेकिन सीता देवी का चेहरा भी नहीं देखा। तो ये सब जो मर्यादाएं हैं, जो ब्रह्मचार्य के नियम हैं, इन्हें गृहस्थों को भी कुछ कुछ पालन करना चाहिए। जैसे किसी और की पत्नी या किसी और की आ, <clears throat> क्या बोलते हैं, मातृवत, हाँ, जैसे मातृवत परदारेशु, दूसरे की पत्नी को माता के समान देखना, इस प्रकार से। तो ये जो प्रिंसिपल्स हैं अगर हम इनको फॉलो करेंगे तो सामाजिक रूप से भी हम अपने मन को समझा सकेंगे, उसे सही दिशा में रखेंगे। और मुख्य है हमारे हृदय को शुद्ध करना पड़ेगा, जो, जो कि धीरे-धीरे भग-, शुद्धिकरण से ही होगा। जैसे जैसे हमारा मन भगवान में लगेगा वैसे वैसे मन काम वासना में धीरे धीरे वहां से हटता चला जाएगा। हरे कृष्ण।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.